Hello students and welcome to Talking Textbooks Kota live. आज यार जिस चैप्टर के बारे में बात कर रहे हैं उसको हम फाइनली रैप अप करने वाले हैं। Throw it chapter है, बहुत सारे पासे, बहुत सारे Dice से रिलेटेड क्वेश्चंस हम लोगों ने यहाँ सॉल्व किए, बहुत सारी अच्छी अच्छी चीजें हम लोगों ने सॉल्व करी। अभी थोड़े दिनों में एट्थ Class में भी यही चैप्टर वापस रिपीट होने वाला है, मगर एट्थ Class के अंदर थोड़ा सा डिफरेंट कॉन्टेक्स्ट के क्वेश्चंस मैं आप लोगों के लिए लेकर के आऊंगा। एक टॉपिक एड ऑन है, वहां पर कुछ फोल्डिंग ऑफ अ पेपर करके और उस पर फिर Dice बना करके ऐसा कुछ टॉपिक है, उसको मैं डेफिनेटली आप लोगों के सामने लेकर आऊंगा। मगर तब तक के लिए मेरे साथ रेगुलरली बने रहो, आज Revision कर लो और Revision के बाद जो है वापस से अगर एक बार चाहो तो एट्थ Class का वो Lecture देख लेना, ताकि तुम लोग को आइडिया लग जाए यार कि एक्चुअल Dice के क्वेश्चंस जो हैं थोड़ा सा अगर हायर लेवल पे जाएं तो किस तरीके का बन के बाहर आता है। तो यही सारी चीजें हम लोग को बात करनी है। मगर उससे पहले ये भी बता दूं कि यार कि Talking Textbooks Kota live की जो टीम है उसने तुम लोगों के लिए स्पेसिफिकली अनाउंसमेंट कर दिया है ऑफ Talking Textbooks 2.0, यानी कि ऑफलाइन सेंटर का अनाउंसमेंट हम लोगों ने कर दिया है। और उसके साथ साथ हम लोगों ने यह भी बता दिया है कि बॉस बहुत सारी नई चीजें तुम लोग के लिए यहां आने वाली है, ठीक है। साथ ही साथ अगर तुम लोग चाहते हो हमारे द्वारा बनाया हुआ सैंपल स्टडी मटेरियल को देखना तो गाइज सिंपल सी चीज है, सिंपल सी, बहुत सिंपल सी चीज है। क्या करना है, फटाफट से जाना है इन ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल्स के ऊपर, अपना Class का ग्रुप ज्वाइन करना है, फटाफट से जाकर के सैंपल स्टडी मटेरियल देखना है। और अगर चाहते हो सैंपल स्टडी मटेरियल के साथ साथ ये भी देखना कि भाई मेरे सब्जेक्ट में जो भी तुम लोग का फेवरेट सब्जेक्ट है उसके अंदर कोई भी चीज अगर हो रही है तो कैसे हो रही है, क्यों हो रही है, कोई भी अपग्रेडेशन हो रहा है, कोई भी एजुकेशन सिस्टम के अंदर चेंजेस हो रहे हैं तो वो क्यों हो रहे हैं, किस लिए हो रहे हैं, ये सारी चीजें हम लोग डिस चैनल के ऊपर डिस्कस करते हैं। डिस्कस एज इन लाइक ऐसे करते हैं कि कुछ वीडियोस बनते हैं जो कि इन चैनल्स पे भी सप्लाई या जो है सर्कुलेट किए जाते हैं। तो तुम लोग क्या करोगे, उनको देख करके तुम लोग ये बता सकते हो कि बॉस मुझे ये जो है चेंजेस पता है, ठीक है। तो उनको हम लाइक सडन वीडियोस या फिर वायरल वीडियोस या फिर uh, जो है ऐसे कॉन्सेप्ट बेस्ड वीडियोस बोलते हैं, ठीक है। तो उसी के साथ साथ अगर आप लोगों को सैंपल स्टडी मटेरियल पसंद आता है और आप चाहते हो कि यार ये मटेरियल या ये टेस्ट सीरीज मेरे पास डेफिनेटली होनी चाहिए, तो गाइज यहां पर आइए और ऑफिशियल वेबसाइट पे जाने के बाद फटाफट से इन दोनों चैनल्स को या इन दोनों सेक्शंस को विजिट कर लीजिए। जो सेक्शन तुम लोग के लिए, तुम लोग के हिसाब से, तुम लोग की जरूरतों के हिसाब से जो है तुमको अच्छा लगता है तो उसको चूज करो, फटाफट से पेमेंट करो। पेमेंट करके nine five four nine zero four double one double one number पर कॉल करके अपना पेमेंट फाइनलाइजेशन फाइनल कर लो, अपने पैकेज की डिलीवरी डेट भी फाइनल कर लो और उसके बाद सारी चीजें बंद कर करा करके जो है चैनल पे मौजूद वीडियोस की प्लेलिस्ट को वॉच करना या व्यू करना शुरू कर दो, ताकि तुम्हारी practice रेगुलरली होती रहे। और फिर जैसे ही तुम्हारे पास मॉड्यूल रिसीव हो जाए ना, उसकी practice की जो शीट्स हैं या एक्सरसाइज शीट्स हैं उनको सॉल्व करते रहो, अपना सोल्यूशन रजिस्टर बना लो और रजिस्टर बनाने के बाद भाई उन रजिस्टर्स को बंद करके एक कोने में नहीं मत रखना, ठीक है। practice कंटिन्यू करते रहना, डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करते रहो, मेंटी क्विजेस हमारे जो हैं उनको अटेम्प्ट करते रहो, ठीक है। मेंटी रेगुलरली हो रहे हैं, हर रोज पांच से लेकर के छह बजे तक के बीच में हम लोग एक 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 मेंटी पर डे अलग अलग Class का लेकर के आ रहे हैं। अभी तक बहुत सारे मेंटीज हो चुके हैं, फाइव वीक्स कंटिन्यूसली हो चुके हैं हमें मेंटी को ऑर्गेनाइज करते हुए। तो वही सारी चीजें चल रही है यार तुम लोग के बेटरमेंट के लिए। और सबसे बढ़िया बात जो है ओलंपियाड लेवल के क्वेश्चन हम लोग तुम लोग को करा रहे हैं, ताकि तुम लोग का जो ओलंपियाड क्रैकिंग का जो एक सपना है, एक बहुत बड़ा फितूर है तुम्हारे दिमाग में कि मुझे ओलंपियाड क्रैक करना है, वो तुम जो है अचीव कर पाओ, वो तुम जो है अटेन कर पाओ, इसीलिए हम लोग यहाँ हैं, ठीक है। तुम्हारे लिए Kota लेवल का एजुकेशन लेकर के आ रहे हैं। और उसी के साथ वापस आता हूं, अगर चाहिए सैंपल स्टडी मटेरियल पे कोई भी तरीके का डिस्काउंट तो भाई AKLIVE कोड को यूज करो, थर्टी परसेंट डिस्काउंट पालो। और उसके बाद आगे बढ़ते हुए हमारा जो रेगुलर रिचुअल है, जो हमारी रेगुलर प्रथा है, जिसको हम रेगुलरली फॉलो करते हैं भाई, उसको आज वापस से रिपीट कर लो, क्योंकि Revision सेक्शन है, बट प्रॉमिस करना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो I promise to listen to the complete lecture and make proper notes of it. ऐसा ऐसा तुम लोग प्रॉमिस कर लो ताकि तुम्हारा बेटरमेंट हो जाए। बाकी तो क्या है, दुनिया जैसी है वैसी चलती रहेगी, है ना। चलिए तो शुरुआत करते हैं आज के Lecture की, जो कि होने वाला है lecture number four, that will be the revision of your chapter, that is throw it, यानी कि Dice बेस्ड क्वेश्चंस पे जो हमने चैप्टर किया था, जिसका नाम बड़ा बेतुका सा मुझे लगता है, Throw It रखने की जरूरत नहीं थी, बट ठीक है, Dice से मैच करता हुआ कुछ नाम रखा हुआ है तो that is perfectly fine, ठीक है। तो Revision में हमें जो चीजें यहां देखनी है उनके बारे में भी हम लोग डेफिनेटली बात करेंगे। और बात ऐसी है कि भाई सारे सेक्शंस या सारे लेक्चर्स जो भी तुम लोगों ने अभी तक देख लिए हैं, नेम वाइज अगर मैं बात करूं तो इंट्रोडक्शन सेशन और उसके बाद आप लोगों का क्वेश्चंस वाला सेशन और उसके बाद आप लोगों का ओलंपियाड लेवल सेशन, ये सारी चीजें हम लोग को यहां पर फटाफट से तुरंत प्रभाव से कर लेनी है, ठीक है। इन्हीं को करते करते हमें आगे बढ़ना है और आगे बढ़ते बढ़ते हमें जो है सारी चीजें बिना किसी चीज को पीछे छोड़े हमें शुरुआत कर देनी है। तो पहला Lecture जो मैंने तुम लोग को बताया था वो था इंट्रोडक्शन अबाउट द Dice. यहां पर हमने आपको नॉलेज ऑफ Dice या Dice की जानकारी आप लोगों को दी थी और Dice की जानकारी में मैंने आप लोगों को बेसिक चीजें बहुत तरीके से बताई थी कि भाई दो तरीके की Dice हमारे पास होती हैं। पहली होती है स्टैंडर्ड Dice, दूसरा होता है shape of sorry standard dice, sorry पहले मैंने तुम लोग को बताया था कि भाई दो तरीके की Dice तुम्हारे पास होती है। पहली होती है आपकी सॉरी my fault, एक सेकंड रुक जाओ, हम्म पहली तुम्हारी जो Dice होती है वो स्ट्रक्चर और शेप के बेसिस पे क्लासिफाई की जाती है। तो अगर स्ट्रक्चर और शेप के बेसिस पे मैं क्लासिफाई करने बैठता हूं किसी भी चीज को, तो मुझे ये पता है कि भाई मेरे पास तीन शेप्स या तीन स्ट्रक्चर्स होते हैं। पहला स्ट्रक्चर होता है मेरे पास वन डी, टू डी और थ्री डी, ठीक है। उसी के साथ साथ अगर मैं आगे बात करता हूं आप लोगों से तो शेप के केस में जो है क्यूब और क्यूबॉइड, क्यूबॉइडल शेप जैसा आपका डायस का शेप होता है, ठीक है, ऐसा भी मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुका हूं, ठीक। उसी के साथ साथ अगर मैं आप लोगों से नॉर्मली बात करूं कि भाई और क्या-क्या चीजें यहां देखने को मिलती है हमें, तो आप ये भी कह सकते हैं कि सर जस्ट अ सेकेंड, हम्म, मैं थोड़ा सा डिस्ट्रैक्ट हो गया था, just, just, just give me a moment. ठीक है भाई, तो दो, आ, कैटेगरीज हमारे पास होती है, स्ट्रक्चर और शेप। मैंने आपको बता दिया क्यूब और cuboidal, one D, two D and three D. उसके बाद आगे बात कर लेते हैं। मैंने आप लोगों को बताया कि भाई दो टाइप की डायस मेरे पास होती हैं। पहली जो डायस मेरे पास होती है वो Dice, सॉरी, पहली जो Dice मेरे पास होती है वो होती है आपकी स्टैंडर्ड Dice, राइट। और दूसरी Dice जो होती है उसके बारे में भी हम लोग आगे बात करेंगे, मगर पहले स्टैंडर्ड Dice के बारे में जान लेते हैं। स्टैंडर्ड Dice एक ऐसी, या जनरल Dice एक ऐसी dice, sorry step one general dice, एक जनरल Dice एक ऐसी Dice होती है जिसमें the sum of numbers on at least one pair of the adjacent side is seven. मतलब एटलीस्ट लिखा है, इसका मतलब किसी एक साइड पे तो पक्के से दोनों का सम जो है एडजेसेंट साइड्स पे जो है दोनों का सम जो है वो आपके पास सेवन बन के आएगा। तो यहां आपको मैंने बता रखा है ये एक एडजेसेंट है, ये एक एडजेसेंट है, मतलब दोनों एक दूसरे के एडजेसेंट है, तो इसका मतलब दोनों का सम कितना होना चाहिए, सेवन। एटलीस्ट एक पे तो सेवन आएगा ही आएगा, ठीक है, एटलीस्ट एक पे सेवन आएगा ही आएगा, है ना। बाकियों का नहीं पता, बट एटलीस्ट एक पे तो आना चाहिए, ऐसा रूल है। तो उसको हम कहते हैं जनरल Dice, जनरल डायर नहीं, जनरल Dice. Dice मतलब पासा, जो सांप सीढ़ी और लूडो में तुम लोग यूज करते हो। उसके बाद एक छोटा सा क्वेश्चन मैंने तुम लोग को कराया था जिसमें साफ-साफ शब्दों में लिखा हुआ है कि भाई मुझे यह बता दो कि which number is opposite to four in a standard dice. एक सेकेंड यार, ये थोड़ा सा कुछ आगे पीछे हो गया है। हम्म, पहले हमने जनरल Dice का क्वेश्चन किया था, इसमें which number is opposite to five in a general dice ऐसा पूछा गया था। तो अब यहां जो है at least one pair of all sides, uh, adjacent sides will have sum as seven ऐसा बोला गया है। तो जनरल Dice के केस में अगर आपको एक ही Dice दे रखी है और सिर्फ ये पूछा हुआ है कि ऑपोजिट में क्या हो सकता है, तो आपको नहीं पता, तो आप क्या कहोगे कि can not be determined. ठीक है, अगर मुझसे ये पूछता जनरल Dice बोल करके कि भाई एडजेसेंट साइड पे या किसी एक एडजेसेंट साइड पे क्या नंबर हो सकता है, तो मैं फाइव प्लस टू करके सेवन कर देता और बोल देता कि हाँ टू जो है मेरा एक नंबर इन दोनों एडजेसेंट साइड्स में से किसी भी एक साइड पे हो सकता है। बट इसने मुझसे क्या पूछा, ऑपोजिट साइड के बारे में पूछा। भाई जब तक मुझे सिर्फ एक ही Dice दिया हुआ है ना, मुझे नहीं पता।
क्या खेल खेला जा रहा है, ठीक है, मुझे नहीं पता क्या खेल खेला जा रहा है, इसलिए मैं कैन नॉट बी डिटरमाइंड करके और भाग जाऊंगा, ठीक है। आगे बात कर लें, आगे बात कर लेते हैं। फिर मेरे पास एक सिंपल सा क्वेश्चन वापस से बनेगा, लेकिन सेकंड Dice जो मेरी है उसको जानने के बाद, यानी कि टाइप टू जो मेरा है उसको जानने के बाद, टाइप टू मेरा यहां पर था क्या, टाइप टू मेरा यहां पर था सिंपल सा, दैट इज स्टैंडर्ड Dice. अब स्टैंडर्ड Dice के केस में क्या होता है, स्टैंडर्ड Dice के केस में साफ साफ लैंग्वेज लिखी हुई है कि भाई the sum of numbers of, uh, numbers on the opposite faces is seven, यानी कि एक स्टैंडर्ड Dice में ऑपोजिट फेसेस जो होते हैं ना, उनमें आपको सब में सम जो है वो सेवन दिखाई देगा। अब मैं आप लोगों को बताता हूं कि भाई क्या होता है। सिक्स तो अपने पास, इंक चेंज कर लेते हैं यार, विजिबिलिटी थोड़ी सी प्रॉपर रहेगी और तो क्या है, है ना। सिक्स तो मेरे पास फेसेस होते हैं किसी भी एक Dice के अंदर, थ्री पेयर ऑफ फेसेस होते हैं किसी भी Dice के अंदर, ठीक है। और इन थ्री पेयर्स में से जो कॉम्बिनेशन मेरे पास बन सकते हैं वो बन सकता है सिक्स और वन, फाइव और टू, फोर और थ्री, ठीक है भाई। ऐसा कुछ कॉम्बिनेशन मेरे पास बन के बाहर आता है। क्लियर? क्लियर है, ठीक है ना। छह और एक, पांच और दो, चार और तीन, सात, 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 सब जगह क्या है भाई, ऑपोजिट फेसेस पर जो टोटल नंबर होंगे उनका सम टोटल निकलेगा सेवन, ऐसा कह करके हमें खत्म कर दिया। अब मैं आप लोगों से पूछता हूं, जो सवाल आप लोगों के सामने मैंने पहले भी रखा था और उस सवाल का जवाब मैं आप लोगों से मांग रहा हूं। तो सवाल में यह है भाई, बहुत तरीके से देखने वाली बात कि which number is opposite to four in a standard dice, ऐसा पूछा हुआ है। तो स्टैंडर्ड Dice जहां बोल दिया है तो उस केस में आप लोगों को कुछ नहीं करना, आप लोगों को ऑलरेडी रूल पता होगा कि स्टैंडर्ड Dice के केस में ऑपोजिट फेसेस पर टोटल सम जो है सेवन बनता है। तो मैंने यहां आप लोगों को बताया कि four plus x equals to seven कर दो, एक्स की वैल्यू सेवन माइनस फोर करके थ्री निकाल करके और एकदम से अपना आंसर दे करके बिल्कुल चौड़े होकर के ना बोल दो कि हाँ बॉस मेरा आंसर सही है, ठीक है। चलिए लेट्स मूव ऑन फर्दर। आगे बात करते हैं कि टाइप ऑफ क्वेश्चंस जो बनते हैं एक Dice के ऊपर या एक Dice चैप्टर के अंदर, वो मैंने आप लोगों को बताया। डायरेक्टली पूछ लेगा कि भाई स्टैंडर्ड Dice पे है या जनरल Dice पे क्वेश्चंस है। अगर जनरल Dice पे पूछता है तो तीन क्वेश्चंस मेरे पास बन सकते हैं, ठीक है। तीन क्वेश्चंस कैसे बन सकते हैं? तीन या तीन से ज्यादा Dice का कंडीशन दे सकता है वो आपको, ठीक है। क्या दे सकता है? दो या तो तीन Dice दे देगा या आपके पास दे देगा तीन या तीन से ज्यादा Dice, है ना। तो या तो तीन Dice दे देगा, यानी कि एक ही Dice को तीन बार फेंक के बता देगा, या फिर एक ही Dice को तीन से ज्यादा बार फेंक के भी बता सकता है। तीन से ज्यादा मैं चार बता सकता है, पांच बता सकता है, छह बता सकता है, जितना उसका मर्जी है ना उतनी बार बताएगा वो, मुझे उससे कोई मतलब नहीं है, बट मुझे क्वेश्चन में क्या चीज करनी है वो डिटेल वो क्वेश्चन के अंदर देगा। ठीक है, चलिए <coughs> आगे बात कर लेते हैं। टाइप वन जो है मेरे पास, जो मैंने आपको वापस से बताने की एक बार जो कोशिश कर रहा हूं उसको ध्यान से सुनना। जनरल Dice के अंदर पहला सवाल जो मेरे पास आता है वो आता है when three situations of a dice is given, when we find the numbers opposite to the given number. ठीक है, in such type of problem we have to find four adjacent sides of the given number, so the rest number is the opposite. ये वही चीज है बेटा जो मैं आप लोगों को क्वेश्चंस में, अ, अभी एक्सप्लेन करके, अ, बाहर आया था, जो मैंने हर बार आप लोगों को कहा है कि भाई चार एडजेसेंट साइड्स होती हैं, ठीक है, और एक ऑपोजिट साइड होती है। ठीक है, हर बार मैंने आप लोगों को यह कहा है कि चार एडजेसेंट साइड होती है और एक ऑपोजिट साइड होती है, तो यही मुझे आगे भी कैलकुलेट करना होगा, आगे भी निकालना होगा। तो इसको एक बार लिख लो यार, अगर नहीं लिखा है अभी तक तो, ठीक है ना, फटाफट से इसको नोट कर लो, उसके बाद और आगे बढ़ते हैं। ठीक, चार एडजेसेंट साइड निकालो और एक ऑपोजिट साइड अपने आप निकल के बाहर आ जाएगी। तो अब देखो यहां पर एक क्वेश्चन तुम लोग को दे रखा है, the number of opposite sides, the number opposite to five is. ठीक, पहले टाइप का पहला बेसिक सवाल जहां तुमसे यह पूछा हुआ है कि भाई the number opposite to, uh, five is what. ठीक, अब मैंने आपको क्या कहा था कि चार एडजेसेंट साइड निकालनी है, तो चार एडजेसेंट साइड मैंने ऐसे निकाल ली, जो इकलौता नंबर बचा मेरा इन चारों के अलावा या इन पांच नंबर्स के अलावा, क्योंकि पांचवा नंबर मेरे पास ये दे रखा है, चार नंबर मेरे पास ये दे रखे हैं। ठीक है, तो पांचवें नंबर के, पांच नंबरों के अलावा छठा नंबर जो बाकी बचा वो ऑब्वियसली ऑपोजिट साइड पे होगा ना बॉस। ठीक है, तो मुझे ज्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं है इन टाइप के क्वेश्चंस में। नेक्स्ट मूव ऑन करते हैं जब आप, तो आपको दिखते हैं चार अलग-अलग टाइप के क्वेश्चंस। यहां पर अब आप देखो कि टाइप टू जो है वो क्या कहता है। When more than three situations of a dice is given, we need to find the number opposite to the given number. ठीक है, when more than, uh, three situations are given, यानी कि एक क्वेश्चन तो टाइप का ये हुआ कि भाई तीन सिचुएशन तुम्हें दी हुई होगी, और एक हुआ मोर देन थ्री जिसमें फोर भी आता है, फाइव भी आता है, सिक्स भी आता है। जितना Dice वो देगा उसके हिसाब से तुमको आंसर निकालने को पड़ेगा। और ऑपोजिट आपसे पूछ लेगा कि भाई ऑपोजिट क्या है, चार कंडीशन देके बोल देगा कि ऑपोजिट वाला नंबर बताओ। ठीक, in such type of problems we have to observe two और मोर सिचुएशंस, यानी कि अब देखो ध्यान से, किसी भी दो से ज्यादा सिचुएशंस को आपको ऑब्जर्व करना पड़ सकता है अगर आपको चार या पांच, अ, जो है फेसेस दिखा रखे हैं या चार या पांच पोजीशंस दिखा रखी है उस Dice की, तो आप क्या करोगे, दो या दो से सिचुए-, ज्यादा सिचुएशंस को ऑब्जर्व करोगे और उसके बेसिस पे फिर आप जो है ऑपोजिट नंबर निकाल करके एडजेसेंट वाले को यूज करके, यानी कि मेथड नंबर वन को यूज करके, ये कंबाइंड मेथड है भाई। टाइप टू जो है वो कंबाइंड मेथड है, यानी कि उसमें फर्स्ट वाला टाइप भी काम करेगा, यानी कि चार एडजेसेंट साइड्स तो आपको निकालनी ही पड़ेगी एनी हाउ, ठीक है। उसके बाद मैंने आपको एक बेसिक क्वेश्चन दिया था जिसमें मैंने आप लोगों को पूछा कि भाई चार कंडीशंस तुम लोग को दे रखी है और उन चार कंडीशंस में से तुम लोग को जो चीज बतानी है वो ये बतानी है कि भैया ऑपोजिट टू थ्री क्या नंबर होना चाहिए। तो यहां पर हमने सारी कंडीशंस को ऑब्जर्व किया और कुछ झोल झाल करके जो है, आ, दे रखी थी कंडीशन, यहां साफ-साफ नहीं बताया कि भाई चार एडजेसेंट नंबर कौन से हैं, तो मैंने थोड़ा सा दिमाग लगा करके जो है इस क्वेश्चन को सॉल्व किया था, राइट। आगे बात करते हैं लेक्चर नंबर टू, यानी कि क्वेश्चंस वाले सेशन के अंदर मैंने तुम लोग से फिर एक ही चीज दोहरा करके कही कि भाई इस सेशन के अंदर हम जो है क्वेश्चंस को बहुत तरीके से सॉल्व करेंगे और बेसिक आइडिया लेंगे कि Dice बेस्ड प्रॉब्लम तुम लोग की जिंदगी में कैसे सॉल्व करोगे तुम, ठीक है। पहला सवाल तुम लोग की कंप्यूटर स्क्रीन पर बहुत प्यार से तुमसे, अ, जो है पूछा गया था, जहां पर तुम्हें चार एडजेसेंट साइड्स बिल्कुल फेस टू फेस दिखा रखी थी, ठीक है। चार एडजेसेंट कैसे दिखा रखी थी आओ बताता हूं। तीन कंडीशंस को तुम लोग को ऑब्जर्व करना पड़ा। क्या बोला था टाइप टू के अंदर, दो या दो से ज्यादा कंडीशंस को तुमको देखना पड़ेगा। तो ये दो से ज्यादा कंडीशंस ही देखी तुमने और तुम्हें पता चला कि तीन एडजेसेंट है, दो एडजेसेंट है, चार एडजेसेंट है, फाइव एडजेसेंट है। तो अकेला जो नंबर बचा इन चार कंडीशंस के अलावा एक बचा वन, तो इसका मतलब सिक्स के ऑपोजिट पे आपको वन ही नजर आएगा, ऐसा यहां क्वेश्चन में आपसे बोल दिया गया था। क्वेश्चन नंबर टू में हमने थोड़ा सा पैटर्न चेंज किया और नंबर्स की जगह हमने एक्चुअल Dice जो दिखता है जैसा, उस Dice को वहां डॉट्स में दिखता है हमें। सांप सीढ़ी या लूडो का गेम अगर आप खेले होंगे तो उसमें ऐसा ही Dice यूज होता है, नंबर्स नहीं होते उस Dice पे, ठीक है, डॉट्स होते हैं। तो इन डॉट्स को हमने यूज किया, थोड़ा सा कंफ्यूज किया तुम लोग को और फिर पूछा कि भाई थ्री डॉट्स के ऑपोजिट वाला साइड कौन सा होना चाहिए। तो तुमने देखा थ्री डॉट्स के एडजेसेंट एक छह है, एक चार है, एक एक है और एक चार वापस से है, बट यहां पर तीसरी साइड देखने में पता चला कि दो भी तीन के एडजेसेंट है। तो इसका मतलब मैंने आप लोगों को बताया कि भाई फाइव जो है that will be my final answer. तो फाइव जो है मेरे पास आखिरी आंसर के तौर पे आएगा, यानी कि five is opposite to three dots, यानी कि पांच डॉट्स जो है वो तीन डॉट्स के ऑपोजिट है और तीन डॉट्स जो है वो पांच डॉट के ऑपोजिट है, ठीक है। जैसा तुम लोग को सूट करे वैसा तुम आंसर दे सकते हो। आगे बात करते हैं, अगला सवाल फिर आपसे पूछा गया कि what is the number opposite to three in four different positions of a dice that are shown. ठीक, अब यहां पर जो दिमाग लगाने वाली और दिमाग से खेलने वाली चीज थी, वो क्या थी, क्या समझ सकते हो आप? देखो थ्री के एडजेसेंट में आपको फाइव दिखा, आपको वन दिखा, थ्री के एडजेसेंट में आपको सिक्स भी दिखा, बट थ्री के एडजेसेंट में यहां पर आपको कुछ नजर नहीं आया, बट अगर आपने यहां ध्यान से देखा हो तो थ्री के एडजेसेंट में आपको टू भी नजर आया। ठीक है, तीन केसेस को आप देखते हो या तीन से ज्यादा केसेस को आप देखते हो ना, तब आपको एक्चुअल चीज पता चलती है कि यार मुझे चार एडजेसेंट साइड्स मिल रही है क्या। बट अगर क्वेश्चन का लेवल थोड़ा सा इंक्रीज हुआ तो उन चार एडजेसेंट साइड्स में से भी आपको तीन या दो ही एडजेसेंट साइड मिलेगी। फिर आपको अपने दिमाग के चक्षुओं को या छिद्रों को खोलना पड़ेगा, तब जाकर के आप उस क्वेश्चन के बाकी केसेस को ऑब्जर्व करोगे और ऑब्जर्वेशन के बाद आप Dice को उल्टा पुल्टा अपने दिमाग में करके देखोगे, तब जाकर आपको पता चलेगा कि अच्छा यार ये एडजेसेंट है, ये एडजेसेंट है, और ये एडजेसेंट वालों को ऐसे घुमा दिया, कॉमन वाली साइड को कुछ निकाल करके बाहर कर दिया, तब ऐसे कुछ आंसर्स आपके सामने नजर आएंगे। आगे जब जाओगे तो और अच्छे क्वेश्चंस मैं लेकर के आया हूं तुम लोग के लिए, वो देख लेना। ठीक है, shown below are four different positions of the same dice. ठीक है, find the number of faces opposite, number on the face opposite to number six. यहां देखो ध्यान से इस क्वेश्चन को, ये भी इजी टाइप का ही क्वेश्चन है, बट कंफ्यूजन हमें अगर प्रेशर में होते हैं तो होता है। ठीक है, क्या है भाई, सिक्स के एडजेसेंट वाले नंबर्स कौन कौन से होंगे ऐसा हमें देखना होगा। तो यहां देखो थोड़ा सा डाइसी क्वेश्चन है, Dice का डाइसी क्वेश्चन है। कैसे, जो चीज मैं आपको बता रहा था कि भाई चारों केसेस में भी आपको चार एडजेसेंट साइड्स नहीं दिखाएगा इजीली, वो ये क्वेश्चन है। कैसे, सिक्स के एडजेसेंट वन, सिक्स के एडजेसेंट थ्री, सिक्स के एडजेसेंट फाइव। क्लियर? अब इन दोनों केसेस पे मैं आता हूं, मुझे कहीं सिक्स नजर नहीं आ रहा भाई, बहुत चक्का छोड़ दिया इस सवाल ने मुझे, और मुझे ये समझ में नहीं आया कि अब मैं क्या करूं, है ना, क्योंकि मेरे पास तीन एडजेसेंट साइड्स हैं। तो मैं क्या करूंगा कि इन केसेस में से कोई एक ऐसा केस ढूंढूंगा जहां पर दो नंबर्स वापस से रिपीट हो रहे हों। ठीक है, मैंने क्या किया, ये देखा कि फाइव और थ्री और फाइव और थ्री यहां पर रिपीट हो रहा है। ठीक है, तो मैंने ये देखा कि यार सिक्स एडजेसेंट है फाइव और थ्री के, तो इसका मतलब इन दोनों के एडजेसेंट केस पर या एडजेसेंट साइड पर मुझे सिक्स मिलना चाहिए। तो अगर यहां मुझे मिल गया तो इसका ऑपोजिट साइड डेफिनेटली मुझे दिख रहा है, तो that means six, अ, के ऑपोजिट जो है वो फोर बैठा हुआ है। ठीक है, ऐसा मैंने तुम लोग को डायरेक्टली बता दिया। इस केस में तुम्हें या मुझे जो है चौथी एडजेसेंट साइड निकालने की जरूरत नहीं पड़ी, मुझे डायरेक्टली पता चल गया पहले Dice से कि भाई जो ऑपोजिट वाला नंबर है जो मुझसे पूछा हुआ है वो तो मेरे सामने लिखा हुआ है, ठीक है। तो एडजेसेंट वाले पे हम ऐसे भी जो है स्किप मार सकते हैं। चलिए आगे बात करें, पांचवा सवाल तुम लोग के सामने, which number is on the opposite face of 4 if the four different positions of a dice are given. ठीक है, यहां पर फिर मैंने ध्यान दिया तो 4 के एडजेसेंट चार साइड्स जो होती हैं वो चारों के जिक्र यहां हो रखे हैं, तो मुझे पता चल गया कि भाई 1 जो है वही मेरा आंसर है। आगे बात कर लेते हैं, dice thrown in 4 times and its 4 positions are shown, find the number of, uh, faces opposite to, find the face opposite to 2, ऐसा तुम लोग के सामने लिख करके छोड़ दिया। तो वापस से जब तुमने देखा तो तीन अलग-अलग Dice पे तुम्हें चार अलग-अलग नंबर दिखाई दिए। पहला तो था 6, दूसरा 4 था, फिर आपके पास 3 था, और यहां एक और Dice पे आपको दिखाई दिया क्या, 2 के एडजेसेंट आपको दिखाई दिया 1। अब देखो अगर तुम्हें ये Dice नहीं दे रखी होती ना तो भी तुम इस Dice से भी आंसर निकाल सकते थे। मतलब अगर तुम्हारा ध्यान यहां पे नहीं जाता तो तुम इस Dice से भी आंसर निकाल सकते थे। कैसे, देखो यहां पर 3 और 4, 3 और 4, एडजेसेंट साइड पर कौन 5, ऑपोजिट साइड पर कौन 5, तो 3 और 4 के एडजेसेंट क्या होगा 2, यहां पर होना चाहिए 2, और अगर 2 के ऑपोजिट वाला नंबर पूछा तो 2 के ऑपोजिट तो नंबर ये रहा 5, ठीक है। तो अगर मैं ये वाला साइड भी तुमसे छुपा लेता या तुम्हें नजर नहीं आता तो तुम डिफिकल्ट वे से भी इसको सॉल्व कर सकते थे। This was the easiest part, but ये डिफिकल्ट तरीके से भी तुम लोग सॉल्व कर सकते हो। जैसा जिसका दिमाग जिस टाइम पे काम कर रहा हो उस टाइम पे तुम लोग जो है इजीली अपना आंसर निकाल के बाहर पटक सकते हो, ठीक है। सेवेंथ क्वेश्चन में तुमसे पूछा कि भाई वापस वही है, 4 केसेस तुम्हें दिए हुए हैं, what number must be on the bottom face. Language थोड़ी सी चेंज कर दी, लैंग्वेज चेंज करके तुमसे ये कहा कि तीसरे केस में बॉटम पे क्या नंबर आना चाहिए, और इनडायरेक्टली जो तुमसे सवाल पूछा या डायरेक्ट सवाल जो मेरे दिमाग में यहां बैठ रहा है वो ये है कि 3 के ऑपोजिट क्या नंबर आना चाहिए, ऐसा पूछा हुआ था, ठीक है। लैंग्वेज चेंज कर दी, क्वेश्चन का स्टैंडर्ड उतना जो है वैसा, आ, नहीं रहा, बट थोड़ा सा अच्छा हो गया क्योंकि लैंग्वेज चेंज हो गई। रेगुलर जो लैंग्वेज यूज हो रही थी उसमें ऑपोजिट वाले पे पूछा हुआ था, यहां पे बॉटम पूछा है, ठीक है। और ये भी कह दिया कि थर्ड वाली कंडीशन में बॉटम बताओ, ये नहीं कहा कि 3 में बॉटम बताओ, ठीक है। तो 3 के एडजेसेंट 5 और 6 है, ठीक है। यहां पर अब यहां आप फंस गए कि 3 के एडजेसेंट और कुछ दिया हुआ ही नहीं है, ठीक है। अब देखो इनसे दो क्वेश्चन पहले 3 एडजेसेंट साइड निकाल चुके थे हम, अब यहां दो ही एडजेसेंट साइड से कैसे खेला हम लोगों ने, दो एडजेसेंट साइड दी। अब मैंने वापस से ये ढूंढने की कोशिश की कि भाई अब जो कंडीशन है वो ऐसी है कि मुझे ये पता करना पड़ेगा कि 3 के एडजेसेंट का जो सीन है, 3 और 5 के एडजेसेंट का जो सीन है, सॉरी 6 और 5 के एडजेसेंट 3 बैठा हुआ है तुम्हारा, तो तुम्हें ऐसा कुछ देखना पड़ेगा कि 6 और 5 कहां कॉमन दिख रहा है। यहां तुमने देखा कि 6 और 5 कॉमन दिख रहा है, तो इसका मतलब 3 इधर बैठा होगा, और 3 अगर इधर बैठा है तो 4 मेरे ऑपोजिट साइड पे डेफिनेटली मुझे दिख ही रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से आपने क्वेश्चन को सॉल्व किया। चलिए let's move on to the next question. यहां पर थोड़ा सा दिमाग जो हमें लगाना था वो ऐसे था कि भाई यहां लिखा हुआ था कि the total number of dots on the opposite faces of the cubical block is always 7, ठीक है। तो मतलब यहां पता चल गया मुझे कि भाई मेरी Dice कौन सी वाली है, ठीक है, मेरी Dice कौन सी वाली है ये मुझे पता चल गया, ठीक है ना, मेरी Dice कौन सी वाली है मुझे ये पता चल गया। और मुझे ये भी पता है कि भाई 3 पेयर्स वाला सीन बैठ रहा है। तो मैंने आप लोगों को साफ-साफ शब्दों में बताया था कि एक Dice ऐसी होती है जिसमें 6 साइड्स होते हैं, ऑब्वियसली सारी Dice में होते हैं, लेकिन 3 पेयर्स जहां होते हैं जहां पर सम टोटल जो निकलता है वो 7 निकलता है हर पेयर का, वो Dice मेरी एक ही Dice होती है। एंड उस Dice को मैं यहां आइडिया लगाता हूं तो मुझसे क्या पूछा भाई कि find out the figure which is correct, ठीक है। तो मुझे ये बोला गया कि जो करेक्ट फिगर है उसको निकाल के बाहर पटको, तो मैंने इसको देखा 6 और 1 यहां पर एडजेसेंट में आ रहा है, तो ये नहीं हो सकता, ठीक है। ऑपोजिट में वापस से यहां देखा तो 4 और 3 7 हो रहा है, ये भी केस नहीं हो सकता। यहां देखा 5 और 2 7 हो रहा है, नहीं हो सकता। ऑपोजिट फेसेस पर 7 बनना चाहिए, इसका मतलब 3 के ऑपोजिट यहां पर जो है क्या हो सकता है, 4 हो सकता है। 5 के ऑपोजिट यहां पर क्या है, 2 हो सकता है, और यहां पर 6 के ऑपोजिट जो है 1 हो सकता है, या 1 के ऑपोजिट 6 हो सकता है। तो सारी ऑपोजिट साइड्स पर क्या बना, 7 बन गया। This was the final answer. And now finally हम आ रहे हैं हमारे ओलंपियाड लेवल सेशन पे of this particular chapter which says throw it, यानी कि Dice based questions of, uh, chapter number 14। यहां पर हमें सिर्फ और सिर्फ Olympiad Level Questions देखने थे। अब Olympiad Level Questions में क्या हुआ भाई, अभी तक हम लोगों ने क्या-क्या देखा था, नंबर देखा था, नंबर को हमने हटाया डॉट्स से, और अब फाइनली Olympiad लेवल की बात करते हैं तो हमने नंबर और डॉट्स दोनों को एक तरफ पटक दिया और हमने यहां पर अल्फाबेट्स को इंड्यूस कर दिया या अल्फाबेट्स को इंट्रोड्यूस कर दिया तुम लोग को थोड़ा सा कंफ्यूज करने के लिए। इजी क्वेश्चन है, अल्फाबेट्स की जगह, अ, जो है अल्फाबेट्स ने जो है नंबर्स और डॉट्स की जगह ले ली थी। इसको मैं ज्यादा नहीं समझाऊंगा, पिछले लेक्चर में तुम लोग देख ही चुके हो। आगे यहां पर जो है तुम्हें देखने वाली बात है, लैंग्वेज बहुत तरीके से चेंज कर दी, मगर फिर तुम्हें ये जो लाइन दी गई है इसके दम पे तुम्हें खेलना था। ऑपोजिट फेस इज, uh, 7, क्या the sum on the opposite faces is 7, और अगर 7 मेरा सम बैठ रहा है तो मुझे डेफिनेटली पता था कि भाई यहां ले आओ है क्या, इवन नंबर ऑफ Dice पकड़ने हैं, तो मैंने इवन नंबर ऑफ Dice पकड़े, और इवन नंबर ऑफ Dice में ऑपोजिट ऑड नंबर जो आने वाला है वो मैंने कैसे निकाला, भाई यहां पर पांच है तो यहां पर डेफिनेटली दो होना चाहिए, यहां पर चार है तो तीन होना चाहिए, तो यहां पर दोनों पर छह और एक होगा, ये मुझे पता है। मैंने आपको इंट्रोडक्शन में बता दिया कि क्या क्या केस हो सकते हैं ऑपोजिट फेसेस पर सम टोटल सेवन बनने के। तो सिक्स और वन बन रहा था, तो सिक्स और वन में से जो ऑड नंबर है वो मेरा वन है, तो मैंने सेलेक्ट किया और तीनों केसेस में मेरे पास वन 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 आया और उन तीनों को जब मैंने ऐड किया तो मेरे पास ऑप्शन नंबर बी मेरा फाइनल आंसर बनके बाहर आ गया। उसी तरीके से अगला सवाल एक और बार वापस देख लो। अगले सवाल में तुमसे पूछा था कि भाई ऑड नंबर वाले Dice को चूज करो और उन पे जो है ऑड ही नंबर का टॉप बनेगा, ठीक है। ऑड नंबर वाले Dice को चूज करो और ऑड नंबर का टॉप बनेगा। इसमें भी हमने वही गणित लगाई, क्या six plus one, five plus two, four plus three वाला गणित लगाया और फाइनली हमारे पास जो आंसर निकल के आया वो आया फाइव फाइव थ्री, यानी कि टोटल किया तो थर्टीन एंड टोटल थर्टीन को हमने ऑप्शन सी मार्क कर दिया। यहां पर एक टाइप का क्वेश्चन और बन सकता है, that is odd dice पर इवन नंबर्स आपको चूज करने होंगे। तो वन थ्री और क्या वन थ्री और फाइव के अलावा ऑपोजिट Dice पर जो नंबर आएंगे उनका एडिशन करके, ठीक है। चलिए let's move on to the next question. चौथे सवाल में यहां पर कलर्स का कुछ ब्यौरा दिया गया था और वापस वही किया, एक और बार तुम्हारे दिमाग के साथ खेला गया, तुम Dice पे नंबर और डॉट्स को ढूंढते रह गए, यहां हमने कलर्स को इंड्यूस कर दिया। कलर्स को इंड्यूस करने का भी कोई ज्यादा कुछ फर्क नहीं पड़ना चाहिए, स्टार्टिंग में तुम कंफ्यूज हो जाओगे, बट अब नहीं होगे क्योंकि तुमने कलर्स वाला क्वेश्चन भी सॉल्व कर लिया, which is छह कलर मेरे पास हैं, तो मुझसे यही पूछा गया अलग-अलग Dice देकर के कि भाई इसके ऑपोजिट कौन सा होगा। तो यहां पर आपसे पूछा था कि भाई ग्रे कलर के ऑपोजिट कौन सा कलर बैठेगा, ठीक है। ढंग से अगर आप इस कंडीशन को देखते हो तो आपको पता चलता है कि ग्रे के ऑपोजिट पिंक है, ग्रीन है, पर्पल है, ब्राउन है और गोल्डन कलर जो है वो किसी के भी एडजेसेंट में नहीं बैठ रहा है, तो इसका मतलब जो है वो ग्रे के ऑपोजिट बैठा हुआ होगा, ठीक है। चलिए let's move on to the next question. यहां पर फिर से हमने थोड़ी सी ज्यादा मेहनत करनी पड़ी और हमें यह कहा गया कि भाई four usual dices are thrown on the ground, total number on the top faces of four dices is thirteen as shown, uh, dice face showed four three one and five, ठीक है। What is the total of the faces touching the ground? पहली चीज तो यहां पर तुमसे बोला गया कि यूजुअल Dice थ्रो करा हुआ है, ठीक है। अगर यूजुअल Dice थ्रो किया है तो तुम्हें यह समझ जाना चाहिए कि sum total on the opposite sides will be what, ठीक है। तो सेवन अगर सम टोटल बन रहा है तुम्हारा तो इसका मतलब तुम्हें दिया हुआ है फोर थ्री वन और फाइव, इसमें सेवन के इक्वल्स टू इसको इक्वेट करो और जो जो नंबर आ रहा है उसका सम करके फटाक से अपना ऑप्शन मार्क कर दो। ऐसा ही था, फोर के ऑपोजिट थ्री, थ्री के ऑपोजिट फोर, वन के ऑपोजिट सिक्स, फाइव के ऑपोजिट टू, तीनों का चारों का सम करोगे, चारों का सम करोगे तो पंद्रह तुम्हारा आंसर बाहर निकल के आ जाएगा, ठीक है।
चलिए let's move on to the next question. फिर कुछ सिंबल बेस्ड क्वेश्चन तुम्हारे सामने आए, ठीक है। सिंबल बेस्ड क्वेश्चन में फिर से तुमने ढंग से जब इन सिंबल्स को ऑब्जर्व किया तो तुम्हें पता चला कि भाई रेक्टेंगल के एडजेसेंट में इक्वल्स टू है, रेक्टेंगल के एडजेसेंट में तुम्हारे पास ट्रायंगल है, रेक्टेंगल के एडजेसेंट में तुम्हारे पास ये है, और रेक्टेंगल के ही एडजेसेंट में तुम्हारे पास छोटू सर्कल है। तो तुम्हें पता चला कि रेक्टेंगल के ऑपोजिट फेस पर मेरे पास डबल रेक्टेंगल वाला साइन बना हुआ है। तो ये मेरा पहला क्वेश्चन हुआ बेस्ड ऑन these figures या these Dice का पोजीशन। अगला सवाल जब मैं देखता हूं तो मुझसे फिर पूछा गया कि भाई इन्हीं डायग्राम्स में इक्वल्स टू के ऑपोजिट कौन सा फेस बन के बाहर आएगा। तो तुमने कहा कि आप ही देख लेते हैं, इक्वल्स टू के एडजेसेंट साइड्स पर ट्रायंगल, रेक्टेंगल और फिर आपके पास ये दो सर्कल्स वापस से बन के बाहर आए, जिनको तुमने ढंग से ध्यान से देखा तो तुम्हें फिर से एक बहुत बढ़िया चीज पता चली कि क्या यहां पर आपको दिखना चाहिए। हेलो, ठीक है। तो तुमने जब थोड़ा सा दिमाग अपना वापस से लगाया तो तुम्हें यह दिखा कि भाई मैं अगर ध्यान से देखता हूं तो इक्वल्स टू के ऑपोजिट मेरे पास डबल सर्कल वाला फिगर या डबल सर्कल वाला सिंबल जो है वो बन रहा होगा। और इन्हीं दोनों क्वेश्चंस के बेस पर तुमने क्या करा, तुम्हारा लास्ट और फाइनल सवाल सॉल्व किया, जहां पर तुमसे पूछा था कि the symbol opposite to the face of triangle is. क्यों ऐसा हमने किया ये मैं आप लोगों को बता देता हूं कि भाई मुझे ये पता था कि तीन पेयर्स बनते हैं ऑपोजिट वाले, राइट। तो तीन पेयर्स में से दो पेयर तो मैं ऑलरेडी निकाल चुका हूं, तो अगर मैं दो पेयर ऑलरेडी निकाल चुका हूं तो तीसरा पेयर मुझे डेफिनेटली पता चल जाएगा ना। तो हमने क्या करा, तीनों क्वेश्चंस को यहां लिखा कि भाई रेक्टेंगल के opposite double rectangle, double square के ऑपोजिट इक्वल्स, डबल सर्कल के ऑपोजिट इक्वल्स टू, तो सिंगल सर्कल जो होगा वो ट्रायंगल के ऑपोजिट बनेगा, क्योंकि यहां पर मेरे पास ट्रायंगल के ऑपोजिट चार एडजेसेंट फेसेस मुझे साफ-साफ नजर नहीं आ रहे थे। तो आई यूज्ड अ सिंपल सा ट्रिक कि पिछले वाले दोनों ऑपोजिट फेसेस को उठाओ और उठा करके यहां पटक दो, और या तो फिर यहां नहीं भी पटकोगे तो पेज पलट करके अगर तुम्हारे पेपर में आता है तो पेज पलट करके देख लेना कि दोनों में क्या आंसर आ रहा है। तो तीसरा जो ऑपोजिट फेस या पेयर बनेगा वो ये बनेगा, ठीक है। Is it clear to you? So this finally completes your chapter and I am likeably telling you people that please अपना होमवर्क जो है उसको कंप्लीट कर लो, है ना। और मैं यहां लिख देता हूं भाई कि तुम्हारा जो चैप्टर है that is Throw It, ठीक है। ये Throw It chapter को तुम लोग अब जो है फाइनली पूरे तरीके से सॉल्व कर सकते हो, ठीक है, जो कि मैंने तुम लोग को यहां पर Revision भी करवा दिया है, है ना।
all questions. मैं ऐसा यहां लिख देता हूं। मैं तुम लोग को क्वेश्चन का होमवर्क भी डेफिनेटली दे दूंगा, ठीक है। पहले भी मैंने दिया हुआ है, यानी कि दो दिन पहले भी तुम लोग को मैंने होमवर्क दिया हुआ है, तो आज फिर से मैं तुम लोग के लिए होमवर्क रिपीट कर रहा हूं कि भाई सारे क्वेश्चंस तुम लोग इजीली कर सकते हो। और उसके बाद फिर वही गुजारिश कि अगर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो please like the video and share the video as much as you can with your friends, family and relatives. If you haven't subscribed the channel yet, please do subscribe to Talking Textbooks Kota Live and do not forget to press the bell icon so that you may remain notified for the upcoming videos and upcoming viral videos. And if you haven't joined the family of 7,000 plus subscribers, please join the family of 7,000 plus subscribers and keep cracking all your goals whichever you want to by using my code AKLIVE. Thank you everyone.